Namaskar doston!dharti maa chanal में यूं तो शुभ कार्य वर्जित होते हैं, नई वस्तुएं खरीदना, नए परिधान पहनना भी निषेध होता है, लेकिन इन सोलह कड़वे दिनों में अष्टमी का दिन विशेष रूप से शुभ माना गया है। श्राद्ध पक्ष में आने वाली अष्टमी को लक्ष्मी जी का वरदान प्राप्त है। यह दिन विशेष इसलिए भी है कि इस दिन सोना खरीदने का महत्व है। मान्यता है कि इस दिन खरीदा सोना आठ गुना बढ़ता है। साथ ही शादी की खरीदारी के लिए भी यह दिन काफ़ी ही उपयुक्त माना गया है। इस दिन हाथी पर सवार मां लक्ष्मी की पूजा अर्चना की जाती है। गजलक्ष्मी की इस पूजा का दीपावली पर किए जाने वाली महालक्ष्मी पूजन से भी अधिक महत्व है। महालक्ष्मी व्रत को गजलक्ष्मी और हाथी पूजा भी कहा जाता है। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से महालक्ष्मी व्रत का शुभारंभ हो जाता है और अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर इसका समापन होता है। यह व्रत कम से कम सोलह दिनों तक रखा जाता है। ऐसे में यह सोलह दिन माता लक्ष्मी की आराधना के लिए समर्पित है। माता लक्ष्मी को धन की देवी के रूप में पूजा जाता है। ऐसे में जिस भी व्यक्ति पर लक्ष्मी जी की कृपा होती है उसे जीवन में धन संबंधी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता। चलिए अब जान लेते हैं महालक्ष्मी जी का ये व्रत कब है, शुभ मुहूर्त क्या है तथा क्या है इसकी पूजा विधि। चलिए जानते हैं। महालक्ष्मी व्रत सायंकालीन और रात्रिकालीन व्रत होता है। अष्टमी तिथि का प्रारंभ 24 सितंबर दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट से होगा और समापन 25 सितंबर को दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट पर होगा। यह व्रत 24 सितंबर को रखा जाएगा। इस व्रत में हाथी पर विराजित मां लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है, इसलिए इसे हाथी अष्टमी या फिर हाथी पूजन भी कहा जाता है। एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं। इसके बाद चौकी पर मां लक्ष्मी की मूर्ति स्थापित करें। ध्यान रखें कि इस दिन मिट्टी से बने हाथी पर सवार मां लक्ष्मी की मूर्ति का पूजन किया जाता है। फिर मां लक्ष्मी को फूलों का हार पहनाएं और सिंदूर से तिलक करें। इसके बाद चंदन, अबीर, गुलाल, दूर्वा, लाल सूत, सुपारी, नारियल अर्पित करें। पूजा के दौरान सूत सोलह सोलह की संख्या में सोलह बार रखें। इसके बाद धूप दीप जलाएं और फिर इस विधि विधान से हाथी की भी पूजा करें। अंत में भोग लगाएं और मां लक्ष्मी की कथा व आरती करें। आखिरी में मां को प्रणाम कर धन वैभव का आशीर्वाद मांगें। दोस्तों, इस दिन मा, माता महालक्ष्मी के मंत्रों का अधिक से अधिक बार जाप करें। आपको महालक्ष्मी का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होगा। आज के लिए माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का बेहद ही शुभ अवसर है। आप यह अवसर न गंवाएं। धन्यवाद।